आज मैं आपके संग बहुत ही tasty shimla mirch ki recipe share कर रही हूँ, या आप कह लीजिए shimla mirch की बहुत ही tasty सब्जी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Welcome to amazing kitchen recipes. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे मैंने फ्लेम ऑन कर ली है और इसमें मैं shimla mirch को रोस्ट करूँगी, मतलब भूनूंगी। तो आपको हाई फ्लेम में इस तरीके से जैसे मैं भून रही हूँ ना, ऐसे ही आपको shimla mirch को भून लेना है। तो यहाँ पे मैं एक पाव shimla mirch ले रही हूँ और बस इस तरीके से अलटते पलटते, मतलब फ्लिप करते हुए आपको shimla mirch को रोस्ट कर लेना है चारों तरफ से। तो ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से रोस्ट हो जाती हैं, जलाना नहीं है इनको, रोस्ट करना है। तो बस इस तरीके से मैंने रोस्ट कर लिया और फ्लेम मैंने ऑफ कर दी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी shimla mirch जो है वो बहुत अच्छे से रोस्ट हो गई हैं। तो बिल्कुल आपको ऐसे ही करना है। इन्हें रखते हैं साइड में। अब यहाँ पे जिसमें आप अदरक वगैरह कूटते हैं ना, वो आपको लेना है। और इसमें डाल रही हूँ सात से आठ कलियाँ लहसुन की। इसी के साथ में इसमें डाल रही हूँ मैं तीन हरी मिर्च। तो आप हरी मिर्च अपने स्वाद के अनुसार लें, आपको जितना तीखा खाना हो आप उस हिसाब से हरी मिर्च इसमें डाल सकते हैं। अब इसे कूट लेंगे। तो मैंने अभी इसे कूट लिया है और इसमें अब मैं डाल रही हूँ तीन बड़े चम्मच भुनी हुई मूंगफली। तो ये मैंने रोस्टेड पीनट ली है। अगर आपके पास भुनी हुई ना हो तो आप तवे में मूंगफली को थोड़ा भून लें और छिलके उतार करके फिर ले लें। तो इसे भी कूट लेंगे। तो ये जो सारी चीज़ें हैं इसे आपको बेसिकली दरदरा कूटना है, इसीलिए मैं इसमें कूट रही हूँ। आपको इसे ग्राइंड नहीं करना है, इसे दरदरा ही रखना है। तो बस सारी चीज़ें बहुत अच्छे से कूट गई हैं। तो यहाँ पे मैंने लहसुन, मूंगफली, हरी मिर्च को अच्छे से कूट लिया है और हल्का दरदरा सा कूटा है, बिल्कुल इस तरीके से। तो बस अब इसे भी साइड में रख देते हैं। ये कूट करके हमारा जो दरदरा सा पेस्ट है ये तैयार हो गया है और इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इस shimla mirch ki recipe में या इस shimla mirch ki sabji में। अब यहाँ पे shimla mirch ले रही हूँ जिसे मैंने रोस्ट करके रखा था। तो बस अब shimla mirch को रोस्ट करके इसे चॉप कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा छोटे पीस में भी नहीं और बहुत ज़्यादा बड़े पीस में भी नहीं चॉप करेंगे। तो इस तरीके से अंदर के जो बीज हैं, मतलब सीड है, उन्हें निकाल देंगे। और इस तरीके से मैं कट कर रही हूँ। अभी मैं इसे और छोटा करूँगी, बस इससे ज़्यादा आपको छोटा नहीं करना है। तो बस यहाँ पे ये मैंने सारी shimla mirch जो है वो कट करके तैयार कर ली है। और अब मैं चढ़ा रही हूँ कढ़ाई। कढ़ाई में डाल रही हूँ तीन से चार बड़े चम्मच तेल के। तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। तो तेल गर्म हो गया है। इसमें डाल रही हूँ मैं आधा छोटी चम्मच जीरा। जीरा को थोड़ा सा तड़कने देंगे और इसमें अब डाल रही हूँ मैं shimla mirch. तो मीडियम हाई फ्लेम में लगातार चलाते हुए shimla mirch को पकाएंगे, उसे भूनेंगे।
तो इस तरीके से आपको ढकना नहीं है, इसे कवर नहीं करना है। इसी तरीके से आपको shimla mirch को फ्राई करना है मीडियम हाई फ्लेम में। तो मैंने दो से तीन मिनट तक shimla mirch को अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो इसमें अब मैं डाल रही हूँ वन फोर टी एस पी मतलब एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। आधा छोटा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। फ्लेम मैंने लो करी हुई है अभी। अब मैं इसमें डालूँगी जो मैंने मूंगफली, लहसुन और मिर्च को कूट करके रखा था ना वो, और अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। फ्लेम लो रखिएगा, लो फ्लेम में धीरे धीरे इसे भूनेंगे। इससे क्या होगा कि जो लहसुन है, मिर्च है, वो भी भुनेगी। तो बस लो फ्लेम में इसे धीरे धीरे भून लेंगे। कम से कम दो से तीन मिनट तक अभी इसे भून लेंगे। तो दो से तीन मिनट तक मैंने भूना बिल्कुल लो फ्लेम में, और इसमें अब मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पे मैंने नमक इसलिए जल्दी से डाल दिया कि नमक से थोड़ा सा मॉइस्चर आएगा इसमें और जो सूखे मसाले हैं वो जलेंगे नहीं। अब इसमें मैं डालूँगी एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर। इसी के साथ में एक चौथाई चम्मच ही मैं डाल रही हूँ इसमें गरम मसाला पाउडर। वीडियो को स्किप मत करिएगा, अब इसमें और भी चीज़ें डलेंगी और भी इंग्रेडिएंट्स डलेंगे। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। अच्छे से मिक्स करेंगे। तो 30 से 40 सेकेंड तक इसे अच्छे से सौते कर लिया है मैंने। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच जितना बेसन। तो ये मैंने एक बड़ा चम्मच बेसन डाल दिया, थोड़ा सा और डाल रही हूँ मैं। और अच्छे से इसे भूनेंगे। फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है आपको, नहीं तो सारी चीज़ें जल जाएंगी। तो लो फ्लेम में आपको इसको कम से कम दो से तीन मिनट तक भूनना है। इससे क्या होगा कि बेसन भी बहुत अच्छे से भुन जाएगा और सारी चीज़ें एक साथ अच्छे से घुल मिल जाएंगी। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूना है, जिससे बेसन बहुत अच्छे से भुन गया है। और इसमें अब मैं डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच ड्राई मैंगो पाउडर। अगर ड्राई मैंगो पाउडर ना हो तो आप इसकी जगह चाट मसाला पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, बट उस टाइम पे कंडीशन ये है कि आप जब नमक डालें पहले तो थोड़ा कम डालें, क्योंकि चाट मसाला में भी नमक होता है। तो बस अब अच्छे से मिक्स करेंगे और एक मिनट तक और इसे लो फ्लेम में इस तरीके से चलाते हुए पका लेंगे। तो सारी चीज़ें बहुत अच्छे से पक गई हैं। ये जो shimla mirch की recipe है या आप कहिए shimla mirch ki sabji है, ये बन करके बिल्कुल तैयार हो गई है। तो बस अब मैं फ्लेम को ऑफ कर रही हूँ और मैं इसे सर्व करने जा रही हूँ। तो आप भी बिल्कुल इसी तरीके से shimla mirch ki sabji बनाइए, बहुत tasty बनती है। और आप इसे रोटी के साथ में खाइए या आप इसे पराठे के साथ में खाइए।
ये बहुत ही tasty लगती है, तो रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो आप Amazing Kitchen recipes को कर लें सब्सक्राइब। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you for watching video.